नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी। सभी मेरे दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आशा करता हूं आप लोग स्वस्थ होंगे, आपकी आध्यात्मिक उन्नति आगे हो रही होगी। आप सभी लोग कहीं ना कहीं यह चाहते हैं कि आपको आपके मन मुताबिक नौकरी मिले, नौकरी में आप प्रमोशन चाहते हैं, नौकरी में आप सैलरी का इंक्रीमेंट चाहते हैं, या फिर आप चाहते हैं कि नौकरी आपको सरकारी मिले और साथ ही साथ आपके घर के पास मिले, या फिर किसी एक ऐसी लोकेशन मिले जो आपके मन मुताबिक हो। तो आपकी प्रॉब्लम चाहे कुछ भी हो, आज मैं आपको उपाय बताने जा रहा हूं कुछ। उन उपायों से बहुत आसानी से आप जो भी मैंने कहा है वो सब चीजें पा लेंगे। सबसे पहला उपाय देखिए, सबसे पहला उपाय भगवान शनि महाराज का है, क्योंकि शनि कर्म के कारक देवता हैं और शनि आपके छठे भाव के बाय डिफॉल्ट कारक बन जाते हैं। छठा भाव कुंडली में वह होता है जो आप दैनिक दिनचर्या में कमा के लाते हैं, यानी डेली जो इनकम आप कमा के लाते हैं। वैसे तो दसवां स्थान भी होता है, दसवां स्थान होता है कि आप नौकरी और बिजनेस का जो घर होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्यों? क्योंकि उस दिन आप पर्टिकुलर कितना सैलरी कमाएंगे, कितना रुपया कमाएंगे, कितना दिहाड़ी कमाएंगे, तो यह निर्धारित करता है। तो बाय डिफॉल्ट में शनिदेव इसके कारक ग्रह बन जाते हैं। यही नौकरी में अड़चन भी लगाते हैं, यही आपके कर्मों को भी निर्धारित करते हैं। अगर आपके कर्म सही हैं तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, लेकिन अगर आप बहुत ज्यादा, बहुत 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 ज्यादा आप उपाय कर रहे हैं लेकिन शनिदेव आपसे खुश नहीं है, आपके कर्म गड़बड़ है, तो शनिदेव अड़चन लगा देंगे। तो शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए शनिवार से आप ओम सम शनिश्चराय नमः मंत्र का जाप स्टार्ट करिए 108 बार। इसे कोई भी कर सकता है, कोई दीक्षा की जरूरत नहीं है, कोई विधि विधान की जरूरत नहीं है। बस अपने सामने एक दिया जलाइए, आंखें बंद करिए और 108 बार शनिदेव को याद कर लीजिए। दूसरा उपाय, hanuman जी की उड़ती हुई तस्वीर, जिसमें hanuman जी अपने हाथ में पर्वत लिए हुए होते हैं, जड़ी बूटियों का पर्वत लिए हैं, उस पर्वत का फोटो आप अपने घर में स्थापित कर दीजिए मंगलवार के दिन से, और hanuman जी को याद करना स्टार्ट कर दीजिए। hanuman जी की चालीसा पढ़िए, चौपाई पढ़िए, स्तुति पढ़िए और hanuman अष्टक पढ़िए, कुछ भी पढ़िए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन आपको अपने मन में सच्ची श्रद्धा से hanuman जी को याद करते हुए यह बोलना है कि मेरी नौकरी, मेरी प्रमोशन, मेरी सैलरी इंक्रीमेंट हो जाए। सो ये है दूसरा उपाय। तीसरा उपाय, जब भी आप नौकरी का इंटरव्यू देने के लिए घर से निकलें या फिर आपकी कंपनी में अगर आप ऑलरेडी काम करते हैं और आप चाहते हैं प्रमोशन हो जाए, तो जब भी आप अपने घर से निकलते हैं तो hanuman जी को याद करिए और hanuman जी की 7 बार hanuman चालीसा पढ़िए। इसी के साथ एक उपाय इससे ही रिलेटेड है जो बहुत ही पावरफुल माना जाता है। जो भी लोग hanuman चालीसा को 7 बार पढ़ते हैं, पूरे दिन में 3 बार डिवाइड करके, जैसे सुबह आपने अगर एक 3 बार पढ़ लिया, शाम को आपने 3 बार पढ़ लिया और दिन में 1 बार पढ़ लिया, तो 7 बार हो गई।
सुबह आपने चार बार पढ़ लिया, दिन में एक बार पढ़ लिया और शाम को दो बार पढ़ लिया तो भी सात बार हो गई। कुल मिला के आपको तीनों टाइम पे इस तरीके से पढ़ना है कि वह हनुमान चालीसा सात बार हो जाए, लेकिन पढ़ना आपको तीन प्रहर में ही है, यानी सुबह, दोपहर और शाम। इस तरीके से हनुमान चालीसा सिद्ध हो जाती है सौ बार पढ़ने की अपेक्षा। जो लोग सौ बार नहीं पढ़ पाते वो सात बार पढ़ के भी हनुमान चालीसा को आसानी से सिद्ध कर सकते हैं और प्रभु bajrangbali की कृपा दृष्टि पा सकते हैं। लेकिन सात बार हनुमान चालीसा पढ़ने के बाद जब रात में आप खत्म करेंगे तो श्री राम श्री राम श्री राम जरूर कहना है। अगला उपाय है कि एक आप नींबू ले लीजिए मंगलवार के दिन और उसमें चार लौंग को आप गाड़ दीजिए और उसके बाद उस नींबू को प्रभु हनुमान जी के चरणों में अपने घर में या फिर अगर मंदिर जहां पे हो तो बहुत बढ़िया रहेगा। वैसे तो मंदिर सर्वश्रेष्ठ होता है क्योंकि वो ऑलरेडी वहां पर बहुत लोग पूजा पाठ करते हैं, नियमित रूप से वहां पर क्रियाएं होती हैं, पंडित जी चढ़ावा चढ़ाते हैं और बहुत से लोग वहां सच्ची भक्ति से आते हैं, तो वहां का जो वातावरण है वो पॉजिटिव रहता है, सकारात्मक रहता है, वहां रिजल्ट भी घर की अपेक्षा जल्दी मिलते हैं। तो वहां पर ये काम अगर आप करते हैं, नींबू को लौंग चार गाड़ के चढ़ाते हैं और उसके बाद 108 बार ओम श्री हनुमते नमः मंत्र का जाप करते हैं तो पॉसिबिलिटी है कि आपकी जॉब लग जाए। इसके बाद लास्ट एक उपाय सुनिए। हनुमान जी जैसे आप जानते हैं कलयुग के जीवन देवता हैं, लेकिन हनुमान जी किसके अवतार हैं? हनुमान जी अवतार हैं रुद्र भगवान के ग्यारहवें, यानी शिवजी भगवान के ग्यारहवें अवतार हैं। शिवजी भगवान बहुत पावरफुल है। शिवजी के खुद एक साक्षात स्वरूप जिन्हें हम काल भैरव के नाम से जानते हैं, बटुक भैरव के नाम से जानते हैं, वो धरती पर विद्यमान है। तो क्यों ना शिवजी भगवान का उपाय भी अब इस उपाय में जोड़ा जाए। तो ये एक उपाय है और लास्ट उपाय है शिवजी भगवान को चावल, चावल जिन्हें हम अक्षत कहते हैं, वो भीगे हुए चावल आप एक, आप एक छोटा सा पात्र लीजिए, उसमें थोड़ा सा, थोड़ा सा दूध और ज्यादा पानी, थोड़ा सा दूध ज्यादा पानी डाल के और चावल भिगा के शिवजी भगवान को सात सोमवार आप चढ़ाइए। आप देखेंगे ये सब क्रियाएं करके आपकी नौकरी के रास्ते खुल जाएंगे और जो जो मैंने बोला है वो सब कंप्लीट हो जाएगा। सो I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अभी के लिए मुझे इजाजत दीजिए। आप सभी लोगों का कल्याण हो ऐसा मैं अपने इष्ट नारायण से प्रार्थना करता हूं। नमो नारायण, जय महाकाल, जय मां बगलामुखी।